है यो बॉइस एंग गर्ल्स वेलकम तो दे चैनल गाइस आज हम करने वाले हैं हिट मैन एप सलूशन मिशन नंबर 9 तो जल्दी से शुरू करते हैं किसे करते हैं जल्दी सुर्दी एंग ये वस्साफ बस्साफ देसा घ्या के लिए Carnि एंग सुर्दी कि अ किर दूब किर्ष्या करते हैं प्हेंんだ przy mem Hakasyek करें WiFi प्रुरित जाता है प्रिर का कासराव घर सु Ts dominato ब्हेतालाद ऑ्रफ ची ची टुम्ट त्सक्ता घुड़ों में है सहे रहें प्रावर वावरी के त Waiting जोत आप्रशवल मुित पिंग़। ब्सक्ता वसब अ! अव कर दो कुझा सेंस यूूँ दूए एपार कि अव्यूश कर दोलादे व्यूश कर दोलादे यू यूण आज अई आपकाव तो तो गाइस अभी हम आगए हैं साउट डकोटा होप में फिर से एक बार और इस बार हमें लेनी की गैंग को ऐलिमिनेट करना है और अगर आप देख पा रहे होंगे तो सामने जो दो बंदे खड़े हैं वो भी लेनी के गैंग के ही मेंबर है और मेरा बस चले तो मैं इनको यही पे मार दू लेकिन यार यहाँ पे देखो यह पुलिस ओफिसर हर जगे खड़े हुए है और इस सिटी में भाई लोगों से ज़्यादा पुलिस ओफिसर है जैसे कि हम देखी सकते हैं यहाँ पे हर जगे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे हर जगे पुलिस वाले है तो भाई, इनको मारने में क्या है, मैं यही खड़े-खड़े इनको मार देता, इनको मारना तो आसान होगा यहाँ पर अभी भी, लेकिन भाई, यहाँ से बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए इनको ऐसे नहीं मारते हैं, इनको थोड़ा स्टैटर्जी कली मारते है थोड़ा दिमाग लगा के मारते हैं तो ओके मैं यहाँ पर थोड़ा वेट करता हूँ देखते हैं हमारे टार्गेट्स ओके एक टार्गेट यही पर आ रहा है और वो शायद इसके अंदर जाने वाला है लेकिन भाई यहाँ पर यह अंकल जी ही वाला है और राइट यहाँ अंदर आ गया अब देखते हैं यह भाई साब क्या करते हैं यहाँ पर यहाँ पर एक और आंटी जी खड़ी हुई है यहाँ पर सुट्टा मारते हुए पता नहीं यहाँ पर क्या करेंगे हम ओके इन लोगोंने बात करना चालू कर दिया है इनको डिस्ट्रैक्ट करना पड़ेगा भाई साब तो मैं यह रेडियो चालू कर देता हूँ यहाँ पर और मैं यहाँ से थोड़ा कल्टी मारूंगा ओके इनको शक हो गया है ओके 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 जब तक इनको शक होता है मैं यहाँ से निकल जाता हूँ इन लोग शक में ही रहेंगे ट्रेसपासिंग हाँ भाईया ट्रेसपासिंग तो करनी पड़ेगी ने तो उपर जाओंगा कैसे ओल्राइट यह बंदा अंदर चला गया हम अपनी गंस निकाल लेते हैं ताकि इस बंदे को थोड़ा गोली बोली खिला सके का है ओल्राइट यह बंदा यहाँ पर खड़ा है इसको देते हैं बत्ती यो ओल्राइट स्मूध अब अपनी गंस को रखते हैं अंदर और इन भाई साब को थोड़ा लगाते हैं ठीका ने इनको उठा लेते हैं और देखते हैं यहाँ पर ओके यहाँ पर कबर्ड सा रखा हुआ है जो कि हमारे काम आ जाएगा इसको डंप कर देते हैं यहाँ पर अल्राइट बेटा सो जाओ इदर तुम अभी ओके तो भाई साब यहाँ पर सो गए और यहाँ पर कुछ माल पानी रखा हुआ है देखते हैं क्या है यह ओके बॉम है शायद उठा लेते हैं अल्राइट और अभी चलते हैं यहाँ से अपने जरा अगले टार्गेट पर नजर डालते हैं यही पर खड़े होकर ओल्राइट उधर काफी दूर एक टार्गेट है और इस साइड भी एक और टार्गेट है तो हम बिल्कुल बीच में खड़े हुए हैं मेरे ख्याल से मैं राइट साइड वाले के पास पहले जाओंगा क्योंकि भाई राइट साइड में मुझे जाने के आदत है वैसे इस बात का कोई लॉजिक नहीं मैंने ऐसी बोल दिया पर राइट साइड में पहले जाने की इच्छा हो रही है चलते हैं वही पर और यहां से बाहर निकलना शायद थोड़ा मुश्किल हो सकता है देख लेते हैं पहले बाहर का नजारा और राइट आउन्टी जी अपने काम में बिजी है हम यहां से जल्दी से निकल पाएंगे ओके तो दुकान से हम निकल चुके हैं अल्राइट अब यहां पर थोड़ा चान बीन करते हैं कि भाई साब ओके काफी अंदर घुसे हुए हैं और शायद दोनों टार्गेट आसपास ही है तो यहां से जाना सही रहेगा मेरे ख्याल से तो चलते हैं जल्दी ओके गेट ओपन कर लेते हैं ओल्राइट फिर से ट्रेस पासिंग हां जी ट्रेस पासिंग तो करनी ही पड़ेगी ओ भाई यहां पर एक कुत्ता रखा हुआ है इन लोगों ने भौकना नहीं कुत्ते ओ शेट यह भौकना चालू कर दिया इसने ओके किसी को पता नहीं चलना चाहिए ओल्राइट तो अगर हम देखें इंस्टिंक्ट से तो यहां पर एक पुलिस वाला बंदा है खड़ा हुआ मेरे ख्याल से मुझे इसका डिसगाईज लेना चाहिए और इसके लिए मैं इसको यहां पर बुलाना चाहता हूँ लेकिन कैसे बुलाओ समझ नहीं आ रहा देखते हैं ओल्राइट एक बंदा अल्रेड़ी आ गया है इसको मार देते हैं आपे ओके कूल लेकिन यहां पर सस्पीशियस हो गए हैं तो थोड़ा बच के देखना पड़ेगा हमे ओके भाई साब यह हमारा टारगेट भी आगे खड़ा हुआ है इसको यही से उड़ा देता हूँ और यह पुलिस वाले भाईया भी जाएंगे और यह टारगेट बेटा तू भी जाएगा ओ शिट भाई यह टारगेट तो जा नहीं पाया ठीक है कोई बात नहीं डिसगाइज फिलाल के लिए ले लेता हूँ मैं यहां से ओल्राइट डिसगाइज ले लिया है अब यहां से चलते हैं ओके देखो भाई साब इस बंदेन हमको देखा भी नहीं बिल्कुल भी ओके तो अभी मैं इसको पीचे से ही दे देता हूँ गोली ओल्राइट एलिमिनेट हो गया है यह बंदा अब इसको कहीं पर ठीकाने लगाने की जरूरत है लेकिन यहां पर भाई मुझे कोई जगा है तो नहीं दिख रही जहां पर ठीकाने लगा जाए ओ शिट यहां पर पुलिस वाले अंकल जी ओ शिट उनने में पकड़ लिया है यह ले यह ले यह ले भाई यह ले टकलू ओ शिट टकलू बहुत मार रहा है टकलू को देनी पड़ेगी बत्ती यह ले टकलू यह ले यो या और मेरे ख्याल से भी टकलू का डिसगाईज में लेने वाला हो क्योंकि भाई पुलिस वाले का डिसगाईज यहां पर जाद अच्छा रहेगा ओके तो अभी यहां से जल्दी से हमको निकलना चाहिए और अपने लास्ट टार्गेट को ढूणना चाहिए यहां पर दो टार्गेट हमारे ऐलिमिनेट हो चुके है बड़े ही आराम से एक्चुली बड़े ही आराम से नहीं पर फिर भी काफी आसानी से हो गए मुझे लगाता है इससे मुश्किल होगा ओके यहां पर एक लीवर है इसको पुल कर देते हैं आल राइट अब चलते हैं यहां पर अंदर वैसे पुलिस का गेटा पर तो शायद कोई पहचाने का नहीं इसलिए इंस्टिंक्ट फिलाल में इस्तमाल नहीं कर रहा हूँ चलो चलो जल्दी चलते हैं हमारे आखरी टार्गेट के तरफ ओल राइट ओल राइट और भाई साब कैसे हो ओ शेट यह भाई अरे अरे पहचान लेता बस सस्पीशेस हो गया था बिल्कुल ओके ओके इसको बात करने तो हम यहां से कल्टी मारते हैं जल्दी ओल राइट चलो ओके भाई यहां पर है चेक पॉइंट यानि कि सही रास्ते पर है हम ओके यहां पर एक और दर्वाजा है इसको भी खोल लिया जाए ओल राइट पीछे कोई बंदा आ रहा है ओ शिट डिस गाइस ब्लोन कॉन है देख लेते हैं ओ तेरी ये ले ओके इसको यहां पर मैं ले कर जाता हूँ अंदर वरना भाई इदर किसी को पता चल जाएगा ओके बेठा इदर आ अब इसको कर देते हैं अब यहां से चलना चाहिए आउल राइट अब यहाँ से चलते हैं भाई हम उपर की तरफ और देखते हैं कि हमारा last target क्या कर रहा है मरने से पहले जल्दी जल्दी चलते हैं All right किदर है target ओके यह इधर ही आ रहा है तो मैं यहाँ पर थोड़ी देर wait कर लेता हूँ भाई साहब का पिस्तल विस्तल साफ कर लेते हैं तब तक ओल्राइट ये भाई साब आ गए और ये ले पेठे ओके ये भी एलिमिनेट हो चुका है अब हमको यहां से जल्दी जल्दी निकलना चाहिए गेट टू दा बैक एंटरेंस ओके मेरे ख्याल से हम जहां से आये हैं वही से हमको निकलना चाहिए क्योंकि बैक एंटरेंस का मतलब मेरे ख्याल से वही होगा ओल्राइट जल्दी चलते हैं मैप में हमको दिखी रहा है रास्ता तो यहां से निकलते हैं जल्दी ओके यही दर्वाजा था ओल्राइट और यह देखो यहां पर लाश पड़ी हुई है बिल्कुल यही दर्वाजा था और यह दूसरा दर्वाजा और यहां से अभी हमको जाना है और भाई साब कैसे हो ओ अच्छा पैचाना नहीं औरना भी मुसिबत हो जाती ओ शिट पैचाना क्या नहीं नहीं पैचाना ओके ओके यह रहा हमारा गेट यहां से निकलते हैं बाहर अच्छान क्योंदा थक्छाना